Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे DAV/Class-7 की जो मैथ्स की बुक है उसमें चैप्टर नंबर थ्री है rational number as decimals. Question third करेंगे। क्वेश्चन वन और टू में इससे पहले आपको करवा चुकी हूँ। इसमें देखें क्या दिया हुआ, complete the following product of decimals. यहाँ देखो इन्होंने बोला compute the following product of decimal. उन्होंने फर्स्ट पार्ट में आपको बोला गया कि टू पॉइंट नाइन को मल्टीप्लाई करना है थ्री पॉइंट फाइव से, ठीक है। क्या करना है, टू पॉइंट नाइन को मल्टीप्लाई करना है थ्री पॉइंट फाइव से। अब मान लीजिए कि यहाँ पर डेसिमल नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ पर इसमें भी डेसिमल ना हो, इसमें भी डेसिमल ना हो, तो यहाँ पर आपके पास क्या है ट्वेंटी नाइन, और यहाँ पर आपके पास कितना बन जाएगा थर्टी फाइव, ठीक है। यहाँ पर ट्वेंटी नाइन और यहाँ पर थर्टी फाइव। तो जैसे आप छोटी क्लासेस में करते थे ना कि ट्वेंटी नाइन को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई कर लो, तो आप क्या करोगे, ट्वेंटी नाइन को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करोगे। यहाँ पर मैंने मल्टीप्लाई पहले से करके रखा है, इसका रीज़न ये है क्योंकि अगर मैं आपको मल्टीप्लाई भी सिखाऊँगी तो आप बोर हो जाओगे, क्योंकि ये काम आपको पहले से करना आता है। चाहे मैं कितना भी अच्छे से आपको कराऊँ, लेकिन आपको लगेगा कि मैम ये तो आता है, कराने की ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी आप, अगर आप सेवन्थ क्लास तक पहुँच चुके हो तो इसका मीनिंग ये है कि आपको मल्टीप्लिकेशन बहुत अच्छे से आती है, ठीक है। तो आप क्या करो, हर एक बच्चे को ट्वेंटी नाइन को किससे मल्टीप्लाई करना है, थर्टी फाइव से। तो हमने ट्वेंटी नाइन को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया वन थाउजेंड फिफ्टीन, ठीक है। अब आप यहाँ देखो, बस इसमें यहाँ पर आपके लिए एक नया स्टेप सेवन्थ में क्या आया है कि आपको दो डेसिमल नंबर की मल्टीप्लिकेशन करनी आनी चाहिए ना, सिर्फ थोड़ा सा ये चेंज है। तो अब आप यहाँ देखो, ये बिल्कुल ईजी है। अगर मल्टीप्लाई करने, जिस बच्चे को मल्टीप्लाई करने आते हैं ना, तो डेसिमल उसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। आपको यहाँ चेक करना है दोनों ही नंबर में। यहाँ पर देखो डेसिमल के बाद इसमें कितने डिजिट है, वन डिजिट है। डेसिमल के बाद इसमें भी कितने डिजिट है, वन। तो आपको टोटल चेक करनी है, टोटल कितने डिजिट है। डेसिमल के बाद एक इसमें है और डेसिमल के बाद एक इसमें, तो टोटल कितने हो जाएंगे, वन प्लस वन टू हो जाएंगे, ठीक है। तो आप क्या करोगे, इसमें आप डेसिमल पीछे से डिजिट काउंट करोगे वन टू और यहाँ पर डेसिमल लगा दोगे। तो ये तो सिंपल मल्टीप्लिकेशन मैं यहाँ नहीं लगाऊंगी, तो मैं यहाँ पर इसका आंसर लिखूंगी। ट्वेंटी नाइन को थर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर आता है वन ज़ीरो वन फाइव, ठीक है। अब हमें डेसिमल लगाना है, एक डेसिमल के बाद एक डिजिट इसमें, एक डिजिट इसमें, तो टोटल टू डिजिट हो गए हैं। तो पीछे से टू डिजिट काउंट करो, वन टू और डेसिमल। तो यहाँ देखो ये तो कितना ईजी सम है, बस मल्टीप्लिकेशन जिसको आती है उसके लिए तो इसमें कोई मुश्किल काम नहीं है। सेकंड पार्ट है, थर्टी सेवन को मल्टीप्लाई करना है ट्वेल्व पॉइंट सेवन सिक्स से, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इसमें डेसिमल हम सोचें कि इसमें डेसिमल नहीं है तो ये कितना हो जाएगा one thousand two hundred seventy six. तो ये बड़ा नंबर है, बड़े नंबर को छोटे नंबर से कर लेंगे, तो वन टू सेवन सिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं थर्टी सेवन से, ठीक है।
जब आप मल्टीप्लाई कर लोगे तो आएगा फोर सेवन, एक सेकेंड, यहाँ पर ये मैंने गलत लगा दिया, आप इसको यहाँ ऐसे टू, ठीक है, अभी नहीं लगाना इसमें decimal, four seven two one two, ठीक है, आपका आंसर आया यहाँ से four seven two one two. तो आप इसको यहाँ लिखो four seven two one two. इतना तो काम आपके लिए ईजी है मल्टीप्लाई करना, सिर्फ आपको इसमें क्या करना है, डेसिमल पुट करना है कि कहाँ पर आएगा। आप यहाँ से देखो थर्टी सेवन में तो कहीं पर डेसिमल लगा ही नहीं हुआ, ठीक है, तो आपको इस नंबर को नहीं देखना, सिर्फ इस वाले नंबर में लगा हुआ है, डेसिमल के बाद इसमें टू डिजिट है, पॉइंट के बाद वन टू। तो आपको क्या करना है, ये जो आंसर आया है आपका, इसमें आप पीछे से टू डिजिट काउंट करोगे वन टू, और आप अपना डेसिमल कहाँ लगा दोगे, यहाँ पर। यही आपका क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। आप इसमें मत लगाना, इसमें क्यों नहीं लगाना है, क्योंकि यहाँ पर ना इसमें डेसिमल है ना इसमें, तो इसमें नहीं लगाना है। आप फाइनल आंसर यहाँ पर लिख दो, उसमें लगाओगे। नेक्स्ट आपके पास zero point eight four and multiply by eight point eight, ठीक है, आपको इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और आंसर निकालना है। तो अब अगर, अगर हम मान लें इसमें डेसिमल नहीं है तो ये एट्टी फोर है और ये एट्टी एट है, तो हमने क्या किया, एट्टी फोर को एट्टी एट से यहाँ पर मल्टीप्लाई किया तो आंसर आया है सेवन थ्री नाइन टू। अब मुझे इसमें डेसिमल पुट करना है, सेवन थ्री नाइन टू, इसमें डेसिमल पुट करेंगे। अब आप यहाँ देखो डेसिमल के बाद इसमें कितने डिजिट है, डेसिमल के बाद वन टू, टू डिजिट तो इसमें है और डेसिमल के बाद वन डिजिट इसमें है, तो टोटल कितनी हो जाएंगी डेसिमल के बाद वन टू और थ्री, ठीक है। डेसिमल के बाद डिजिट काउंट करनी है, इसमें वन टू टू यहाँ पर है और एक यहाँ पर, तो थ्री डिजिट हो जाएंगी। तो आप क्या करोगे, डेसिमल के बाद पीछे से, पीछे से थ्री डिजिट काउंट करो, वन टू थ्री, और यहाँ पर क्या आ जाएगा डेसिमल। तो ये आपका क्या हो जाएगा answer seven point three nine two. Next है two point five six multiply by eleven point zero nine, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ देखो हमारे पास ये अगर डेसिमल ना हो तो ये टू फिफ्टी सिक्स है और ये one thousand one hundred nine बनेगा। तो one thousand one hundred nine ये बड़ा नंबर है, बड़े को छोटे नंबर से टू फिफ्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर लोगे, हर एक बच्चा अपने हिसाब से खुद करेगा। तो हमारा आंसर आता है two eight three nine zero and four, ठीक है। अब आपको इसमें क्या करना है, आपको डेसिमल पुट करना है। तो डेसिमल के बाद देखो, डेसिमल के बाद दो डिजिट इसमें है और डेसिमल के बाद दो डिजिट इसमें, तो टोटल कितनी हो जाएंगी वन टू थ्री फोर, तो टोटल फोर डिजिट हो जाएंगी। तो पीछे से आप फोर डिजिट काउंट करो, वन टू थ्री फोर, और यहाँ पर क्या आ जाएगा डेसिमल, ये आपका क्या आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट है फिफ्थ पार्ट। अब थोड़ा सा बच्चों को यहाँ कंफ्यूजन ये होती है कि मैम यहाँ पर थ्री नंबर्स आ गए हैं तो अब हम इनकी कैसे करेंगे। तो अगर ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपके पास पहले भी तो आए हैं कि one hundred twenty four multiply by one hundred fifty seven multiply by one thirty two, आप तीन नंबर की भी तो मल्टीप्लिकेशन करते थे पहले, सेम वैसे ही करना है। पहले आप मान लीजिए यहाँ पर डेसिमल नहीं है तो ये कितना होगा वन ट्वेंटी फोर और ये कितना होगा वन फिफ्टी सेवन। तो मैंने यहाँ पर किया है वन ट्वेंटी फोर को वन फिफ्टी सेवन से मल्टीप्लाई किया तो क्या आया है nineteen thousand four hundred sixty eight, और जो आंसर आ जाएगा उसको उस, उसको किसे मल्टीप्लाई कर देंगे वन थर्टी टू से, ठीक है। तीनों नंबर मल्टीप्लाई हो गया तो हमारा आंसर आया two five six nine seven seven six. तो यहाँ पर लिख रही हूँ मैं Two five six nine seven seven and six, ठीक है। इसमें मेन पार्ट हमारा सिर्फ क्या है, डेसिमल पुट करना। अब डेसिमल के बाद आप टोटल सब में काउंट कर लो, डेसिमल के बाद एक डिजिट इसमें है, डेसिमल के बाद एक डिजिट इसमें है और डेसिमल के बाद एक डिजिट इसमें, तो टोटल कितनी हो जाएंगी, वन टू एंड थ्री। तो पीछे से थ्री डिजिट काउंट कर लो, वन टू थ्री, डेसिमल यहाँ जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर ये आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड हो गया। नेक्स्ट हम करते हैं question number four. Question number four देखिए क्या है, कंप्यूट द फॉलोइंग डिविजन्स। ये जो डिविजन्स है आपको इन्हें सॉल्व करके दिखाना है कि आंसर क्या आएगा, ठीक है। तो हम यहाँ लिखते हैं five nine point zero four nine, और डिवीज़न का मतलब क्या होता है, हम बाय में लिख सकते हैं उसको, ठीक है। डिवीज़न का मतलब है हम इसको कहाँ लिख सकते हैं, बाय में लिख सकते हैं। अब आपको क्या करना है, जब भी आप इसको सोल्व करोगे तो सबसे पहले हमें यहाँ से डेसिमल को रिमूव करना पड़ेगा, ठीक है, कि डेसिमल को रिमूव करेंगे तो क्या आएगा। तो यहाँ से देखिए, अब मैं जब इस डेसिमल को रिमूव करती हूँ, ठीक है, आपको यहाँ से डेसिमल रिमूव करना है और आप नी-, नीचे लगाओगे, देखो वन तो लगा ही होता है। अब आप देखो यहाँ पर डेसिमल के बाद one two three, three digit है, तो आप यहाँ से one two and three, three zeros put करोगे, ठीक है। सबसे पहले आपको डेसिमल रिमूव करना आना चाहिए। तो हम डेसिमल को क्या करेंगे, हमने डेसिमल को उड़ा दिया, मतलब हटा दिया। तो नीचे क्या आएगा, one two three, three zeros हैं डेसिमल के बाद, थ्री डिजिट है डेसिमल के बाद, तो आप थ्री जीरोज लगा दोगे यहाँ पर, ठीक है। तो आपका क्या बन जाएगा, five nine zero four nine, मैं लिख देती हूँ ताकि आप इसमें कंफ्यूज ना हो। नीचे से है nine and multiply by one thousand, ठीक है। अब आप इसको कैंसिल करो, देखो ये आपका, ये आपका नाइन से पूरा पूरा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप यहाँ से देखो <clears throat> जब इसको हम नाइन से कैंसिल करेंगे तो क्या आएगा। मैं आपको एक थोड़ी सी यहाँ पर शॉर्ट ट्रिक बता रही हूँ, वैसे तो शायद आपके टीचर ने बताई भी हो कि कोई नंबर नाइन से कब कैंसिल होता है। शॉर्ट ट्रिक नहीं है ये, तो आप सीख के ही आए हो। जब कोई नंबर थ्री से कब कैंसिल होता है, जब उसका सम, डिजिट्स का सम आपका किससे कैंसिल होता हो, नाइन से, थ्री से। और नाइन से कब कैंसिल होता है, जब आपका ये जो जितने भी डिजिट लिखे हुए हैं अगर इनका सम आपका किससे कैंसिल होता हो, नाइन से। तो यहाँ पर है five nine zero four nine, ठीक है। आपको ज़रूरी नहीं होता कि आप इनको पूरा ऐसे सम करोगे, फाइव में नाइन ऐड करो फोर्टीन, ठीक है, फोर्टीन में ऐड करो एटीन, एटीन में नाइन ऐड करो ट्वेंटी सेवन, कोई ऐसे ज़रूरी नहीं होता, ठीक है। आप यहाँ से वो डिजिट हटाते जाओ जिनका सम नाइन आ रहा है, हटा दो नाइन, ठीक है, ये भी नाइन है इसको हटा दो, फाइव और फोर को ऐड करोगे ये भी नाइन, मतलब सब कुछ ही हट गया, जीरो जीरो का तो जीरो, मतलब इन कहने का मतलब ये है कि इनका अगर आप ऐसे ऐसे कैंसिल करते हो ना और सभी कैंसिल हो जाते हैं और जीरो बच जाता है आपके पास, ठीक है, फाइनली, तो इसका मीनिंग है वो नाइन से कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा सा शॉर्ट ट्रिक ही है।
अब हम इसको नाइन से कैंसिल करके देखते हैं, नाइन वन ज़ार नाइन। अब इसको आप जब नाइन से कैंसिल करोगे तो क्या आएगा, फिफ्टी नाइन लिखा हुआ है, ठीक है। तो nine six are fifty four, ठीक है। चाहो तो पूरा डिवाइड करके यहाँ देख लेना अगर आपसे ओरली नहीं हो रहा है। Nine six are fifty four, तो यहाँ से कितना बचेगा, फिफ्टी। नाइन फोर ज़ार फोर्टी फाइव, तो यहाँ से बच जाएगा फाइव। फाइव और फोर मिलकर फिफ्टी फोर बनेगा। नाइन के टेबल में फिफ्टी फोर कहाँ पर आता है, nine six are fifty four, last में नाइन है, नाइन वन ज़ार नाइन। इसमें मैं कुछ अलग से नहीं कर रही हूँ, सिंपल जो हम डिवाइड करके लिखते हैं उसको मैंने ओरली कर दिया है। तो ये हमारे पास कितना आ रहा है, एक सेकंड एक सेकंड, यहाँ नाइन फाइव सा था, ठीक है, एक बार दिखा देती हूँ। Five nine zero four nine, और इसको मैंने किया था नाइन से, नाइन सिक्स ज़ार फिफ्टी फोर, ठीक है, यहाँ पर नाइन फाइव ज़ार फोर्टी फाइव, ये मेरे से गलती से मैंने फोर लिख दिया था, यहाँ से फाइव फिर four, nine six are fifty four, again nine, nine one ज़ार नाइन, ठीक है, यही किया मैंने, ओरली कर दिया बस इसको। Six five six one, three zeros हैं तो पीछे से थ्री डिजिट काउंट करो, वन टू थ्री डेसिमल, तो आपका आंसर आएगा six point five six one. Second part है six point four and divided by zero point two, तो हमारे पास है six point four and divided by zero point two. तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पर ये जो डेसिमल है इस डेसिमल को रिमूव करेंगे। अब आप यहाँ से देखो, जब भी डेसिमल रिमूव होता है, जैसे मैंने यहाँ से डेसिमल को रिमूव किया तो आपका नीचे लगेगा, ठीक है, कुछ कुछ एक नंबर लगेगा, वो कहाँ लगाओगे, डेसिमल के बाद एक डिजिट है मतलब टेन, वन के पीछे एक जीरो, जितने डिजिट उतनी जीरो, ठीक है, यहाँ लगेगा। अब लेकिन यहाँ पर भी डेसिमल, तो इसको भी हटाओ यहाँ से, तो यहाँ पर डेसिमल के बाद एक डिजिट है तो टेन कहाँ लग जाएगा, ऊपर। अब टेन से तो टेन कैंसिल हो गया, यहाँ से रह गया sixty four divided by two, इसको कैंसिल करोगे टू वन ज़ार टू, टू थ्री ज़ार सिक्स एंड टू टू ज़ार फोर, तो आपके पास आंसर आ जाएगा थर्टी टू। थर्ड पार्ट है zero point zero one five and divided by three, तो अब यहाँ से हम लिखेंगे zero point zero one five and divided by ये थ्री कहाँ लिखा जाएगा, नीचे। अब डेसिमल को यहाँ से रिमूव करेंगे तो नीचे कितना आएगा, वन, और उसके पीछे one two three, three decimal के बाद थ्री डिजिट है तो नीचे थ्री जीरोज आ जाएंगी। अब हम यहाँ से देखते हैं ऊपर से, तो अब देखो आगे जीरो लगी हुई है उनको हटा दो, तो ऊपर तो है फिफ्टीन, नीचे है three multiply by one thousand. जब इसको थ्री को और फिफ्टीन को कैंसिल करेंगे, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। अब यहाँ से देखो, अब बच्चों को क्या होता है, उन्हें लगता है कि मैम फाइव से ये भी तो कैंसिल हो रहा है, फाइव वन ज़ार फाइव, फाइव टू ज़ार टेन, जीरो जीरो, ठीक है। अब आप ये देखो, जब भी डेसिमल वाले क्वेश्चन होंगे, जब आपका क्वेश्चन में डेसिमल में दिया हुआ है वो बाय की फॉर्म में नहीं है, तो आपको यहाँ पर भी आंसर भी आपका डेसिमल के फॉर्म में ही आना चाहिए, ठीक है। तो अब हमें पता है, अब नीचे वन थाउजेंड है, वन थाउजेंड में थ्री जीरोज हैं, तो हम सिंपल क्या करेंगे, पीछे से थ्री डिजिट काउंट करके डेसिमल लगा देंगे। हमने सीखा है ना वर्कशीट वन और टू में हमने यही सीखा है। तो यहाँ से one two three, three digits हैं, थ्री जीरोज हैं, तो थ्री डिजिट काउंट करो, वन टू थ्री और डेसिमल, ठीक है। ये मैंने आपको सिखाया था कि अगर कम डिजिट है तो आगे ज़ीरो लगा के उनको कंप्लीट कर दो, one two three decimal. Next है zero point zero one four and divided by twelve. अब हमें यहाँ से क्या करना है, इस डेसिमल को रिमूव करेंगे तो नीचे कितना आ जाएगा, वन के पीछे यहाँ पर one two three, three digit है तो यहाँ से थ्री जीरोज आएंगे। अब हम इसको कैंसिल करते हैं, ऊपर से है फोर्टीन, नीचे यहाँ है ट्वेल्व और वन थाउजेंड। हम करते हैं इसको, देखो ये कैंसिल हो रहा है, two seven jar fourteen, two six jar twelve, ठीक है। तो और कैंसिल नहीं होगा तो यहाँ से हमारे पास आ रहा है seven divided by six thousand, ठीक है। अब आपको ये लग रहा होगा अब इसको कैसे कन्वर्ट करें। अब आप देखो इसको आप क्या करोगे, यहाँ इसका और कोई मेथड हमारे पास नहीं है, अब हमें मीन्स डिवाइड ही करना पड़ेगा। एक मेथड है तो जिसमें हम सिक्स इंटू वन थाउजेंड लिख के कर देते हैं, लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओगे, अभी फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो आप क्या करोगे, सेवन को किससे डिवाइड कर दो, सिक्स थाउजेंड से, ठीक है। तो हम यहाँ पर करते हैं सेवन को डिवाइड करेंगे सिक्स थाउजेंड से, तो ये डिवाइड तो नहीं हो रहा, ठीक है, क्योंकि ये तो बहुत छोटा नंबर है तो डिवाइड नहीं हो रहा। डेसिमल हम यहाँ लगाएंगे, डेसिमल यहाँ पर लगाएंगे, एक ज़ीरो और लगाई अब भी डिवाइड नहीं हो रहा, ठीक है, एक ज़ीरो और लगाई अब भी डिवाइड नहीं हो रहा, एक ज़ीरो और लगाई तो यहाँ से आ जाएगा सिक्स थाउजेंड वन ज़ार सिक्स थाउजेंड, ठीक है। तो यहाँ से क्या आएगा ज़ीरो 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 और यहाँ से क्या आएगा वन, ठीक है। अब मैं एक ज़ीरो और ले लेती हूँ नीचे, ठीक है, लेकिन अब मैं सिक्स थाउजेंड के अगर हम टेबल पढ़ेंगे तो सिक्स थाउजेंड टू ज़ा कितने हो जाएंगे, ट्वेल्व थाउजेंड, वो क्या हो जाएगा, बहुत बड़ा हो जाएगा इससे। तो अब फिर ये होगा सिक्स थाउजेंड वन ज़ार सिक्स थाउजेंड, माइनस करते हैं तो यहाँ से कितना आएगा फोर थाउजेंड, ठीक है। अब एक ज़ीरो और लगा के नीचे ले आते हैं तो यहाँ से क्या आएगा, अब आप देखो फोर्टी थाउजेंड है, ये कितना है फोर्टी थाउजेंड है। तो अब आप इसको ये मानो कि यहाँ सिक्स है और यहाँ फोर्टी है, तो अगर आप सिक्स की टेबल पढ़ते हो तो सिक्स सिक्स ज़ार थर्टी सिक्स, तो यहाँ पर ये कितने पे होगा सिक्स सिक्स ज़ार थर्टी सिक्स, तीन जीरो उसमें तो तीन जीरो यहाँ लगा लेते हैं, यहाँ से कितना आ रहा है फोर, ये तो वही बार बार वही रिपीट होने लग गया, ठीक है। चलो हम एक स्टेप और कर देते हैं, एक जीरो को और नीचे ले आते हैं तो यहाँ से आएगा six, six thousand six ज़ार थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। बार बार वही हमारा फोर थाउजेंड रिमाइंडर आ रहा है, मतलब आगे तक डॉट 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 है। तो यहाँ से आएगा zero point zero zero one one six six up to so on. लेकिन अब हम क्या करेंगे, हमने पीछे, पीछे वाली वर्कशीट में सीखा था कि हम इसको बार में कन्वर्ट कर देंगे। ये सिक्स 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 बहुत बार आ रहा है, तो यहाँ सिक्स लिख के इसके ऊपर क्या लिख देंगे, लगा देंगे बार, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया फोर्थ पार्ट। नेक्स्ट है fifth part, zero point zero two four seven two and divided by <coughs> ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट, ठीक है। सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ से डेसिमल रिमूव करना है, ठीक है। यहाँ से ये डेसिमल रिमूव होगा तो नीचे आएगा वन, डेसिमल के बाद यहाँ one two three four five, one two three four and five, five digit थी तो मैंने नीचे कितनी जीरोज लगाई, फाइव। यहाँ से इस डेसिमल को रिमूव करेंगे तो ऊपर कितना आएगा, one two three, three digit हैं तो थ्री जीरोज, ठीक है। अब जीरोज कैंसिल कर दो, one two three, one two three, तो ऊपर से आया मेरे पास टू फोर सेवन टू और अपॉन में यहाँ है एट और यहाँ पर है वन हंड्रेड, ठीक है। अब अगर कैंसिल होता तो हम इसको सबसे पहले कैंसिल कर देंगे, ठीक है। एट की टेबल से कैंसिल हो जाएगा, क्यों? <clears throat> देखो यहाँ ट्वेंटी फोर है, एट की टेबल में आता है और सेवेंटी टू भी आता है, ठीक है। छोटा छोटा कैंसिल करना है आपकी मर्जी है, आपको बड़े नंबर पे सीधा करना है तो आप सीधा बड़े नंबर पे। Eight one ज़ार एट, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, ठीक है। जब हम सेवन को करने लगे डिवाइड नहीं हो रहा, नंबर छोटा है तो हम यहाँ क्या करेंगे, ज़ीरो लगा देंगे। एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू, तो हमारा आंसर आएगा थ्री ज़ीरो नाइन, दो ज़ीरो है तो पीछे से दो डिजिट काउंट करके डेसिमल, आंसर आया थ्री पॉइंट ज़ीरो नाइन। नेक्स्ट है six part, five one point five one and divided by zero point one seven. अब यहाँ से देखो डेसिमल को रिमूव करेंगे तो ऊपर कितना आएगा, दो डिजिट है तो दो ज़ीरो, यहाँ से भी डेसिमल को रिमूव किया, दो डिजिट हैं तो दो ज़ीरो, वन हंड्रेड से वन हंड्रेड कैंसिल, यहाँ से आ रहा है five one five one and divided by seventeen. हमें पता है सेवनटीन की टेबल में फिफ्टी वन आता है, सेवनटीन वन ज़ार सेवनटीन, सेवनटीन थ्री ज़ार फिफ्टी वन, ठीक है। अब हमने फाइव लिया, फाइव तो छोटा है तो ना डिवाइड होने की वजह से ज़ीरो। अब फिफ्टी वन दो डिजिट को इकट्ठा करेंगे तो सेवनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी वन, तो आंसर आता है थ्री ज़ीरो थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड और फोर्थ कंप्लीट हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। Thank you so much.